नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का target study iq में। दोस्तों लाइफ में कभी भी किसी से बेईमानी कर लेना, लेकिन स्टूडेंट लाइफ में अपनी पढ़ाई के प्रति हमेशा ईमानदार रहना, क्योंकि ये वक्त जो आपका चल रहा है ये आपको लाइफ में दोबारा मिलने वाला नहीं है। आपको जो मौका मिला हुआ है उसमें आपको सक्सेसफुल होना है। और अभी आपको लग रहा होगा कि ये जो आपका लाइफ का पार्ट चल रहा है ये बहुत ही पेनफुल टाइम है, लेकिन बाद में आपको एहसास होगा कि ये जो समय था ये आपको ज़िंदगी भर याद रहेगा, क्योंकि ये सबसे अच्छा पार्ट होता है लाइफ का। तो चलिए इस वीडियो को शुरुआत करते हैं। देखिए हम इस वीडियो में देखेंगे कि हम लोग vilom shabd कैसे सीखें। बहुत सारे स्टूडेंट्स को मैंने देखा है जो सुबह शाम vilom shabd को बस मगअप किया करते हैं, यानी कि रटते हैं। vilom shabd में आपको मैं 3 ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी, यानी कि जितने आप पहले विलोम कर लेते थे उससे ज़्यादा आप करने लगेंगे। और ये ट्रिक्स आपको नॉर्मली कोई नहीं बताएगा, ध्यान से सुनिएगा सो that आप सब कुछ सीख पाएँ। देखो हमारे सामने एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन को पढ़ते हैं। देखिए इस क्वेश्चन में है कि जंगम का vilom shabd क्या होता है। ये RO ARO pre 2014 का क्वेश्चन है। ऑप्शन दिए अगम, स्थावार, दुर्गम, चंचल। ठीक है, मान लीजिए आपके सामने ये क्वेश्चन आता है और पूछा गया है कि इसका vilom shabd बताइए, और आपको मन में कुछ भी नहीं आ रहा है कि इसका क्या हो सकता है। आपने देखा जंगम, जंगम, जंगम का कुछ लोगों को लगेगा अरे ये तो पहली बार सुना हुआ है। ठीक है, ऑप्शन भी देखेंगे तो कुछ खास आइडिया नहीं मिल रहा है। तो ऐसे केस में क्या अप्रोच होनी चाहिए? क्या केवल रटने वाले ही vilom shabd कर पाएंगे? तो ऐसे समय पे आपकी अप्रोच क्या होनी चाहिए वो मैं बताता हूँ, और उसी से देखना कितनी आसानी से ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। सबसे पहले देखो vilom shabd पता करने की ट्रिक नंबर 1। देखो पहला तरीका तो आप सबको पता है कि जितना ज़्यादा कहीं से भी vilom shabd मिले उसको रट लो। ठीक है, थोड़ा बहुत आपको माइंड में इमेज बनी रहेगी, एग्जाम में कर दोगे सॉल्व, वो तो आप कर ही रहे होगे। लेकिन एक चीज़ समझ लो, सबसे पहली ट्रिक आपको क्या सीखनी है कि दिए गए शब्द का मतलब आपको पता होना चाहिए। ठीक है, जैसे कि इस एग्जाम्पल में देखो, अगर मान लो ये जो दिया गया शब्द है इस जंगम का मतलब क्या होता है, अगर आपको यही नहीं पता है तो आप किसी कीमत पे vilom shabd नहीं बता पाओगे। यानी कि अगर आपको vilom shabd सीखना है तो जो वर्ड्स जिसका विलोम हमें बताना है उसका मतलब हमें पता होना चाहिए। तो मतलब पता करने के लिए क्या करना है, जब भी आप हिंदी सब्जेक्ट पढ़ रहे होगे, हिंदी कहीं से भी पढ़ रहे होगे व्याकरण, तो पढ़ते समय ना केवल विलोम वाले टॉपिक में, कोई भी टॉपिक पढ़ रहे हो उसमें अगर आपको कोई भी वर्ड समझ में नहीं आ रहा होगा तो उसको तुरंत गूगल करके आप तुरंत चेक करके उसका मतलब जरूर पता कर लिया करो। अगर आप अपनी पढ़ने की स्टाइल में ये चेंजेस कर लोगे तो आपको 10-15 दिन बाद ऐसा महसूस होगा कि आपको लगभग सारे वर्ड्स का मतलब पता चलने लगा है। ठीक है, तो पहले तो आपको वर्ड्स का मतलब पता होना चाहिए।
उसके लिए मैंने मेथड आपको बता दिया, ठीक है। अब आगे देखते हैं, ये बिल्कुल वैसा ही होता है, मतलब वर्ड्स का मतलब पता होना। जैसे हम इंग्लिश पढ़ते हैं, इंग्लिश पढ़ते समय हमें वोकैबलरी नहीं पता चल पाती है, तो उस वोकैबलरी को हम अलग से कॉपी बनाकर नोट कर लेते हैं डिक्शनरी में देखकर। इसी तरीके से ये हिंदी के वर्ड्स हैं, अगर हमें ये नहीं समझ में आ रहा है तो तुरंत हाँ, सबके हाथ में मोबाइल है, गूगल करके उसका मतलब समझा लेंगे, ठीक है। दूसरा तरीका देखो, आगे बढ़ते हैं। ट्रिक नंबर 2, vilom shabd पता करने की ट्रिक नंबर 2 क्या है वो समझते हैं। दूसरी ट्रिक है कि vilom shabd हमेशा सजातीय होते हैं। सजातीय मतलब एक ही जाति के होते हैं, ठीक है। अर्थात संज्ञा क्या विलोम संज्ञा, ये चीज बहुत ध्यान देना कि मान लो किसी क्वेश्चन में कोई संज्ञा दे रखी है और उसका विलोम अगर आपसे पूछा है तो उसका संज्ञा का विलोम कभी भी सर्वनाम, विशेषण या क्रिया नहीं होगी। संज्ञा क्या, संज्ञा यानी कि नाउन का विलोम जो होगा अपोजिट, वो नाउन ही होगा, यानी कि संज्ञा का विलोम संज्ञा। तो जैसे चार ऑप्शन दिए, जैसे मान लो यहाँ पर आ जाते हैं, मान लो चार ऑप्शन दिए और आपको ये पता चल गया कि ये जो है ये संज्ञा है, तो हो सकता है तीन ऑप्शन में ये सर्वनाम हो, ये विशेषण हो, ये क्रिया हो, तो ये तीनों कैंसिल हो जाएंगे और चौथा वाला ऑटोमेटिकली आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये ट्रिक का यूज करके काफी हम लोग फाइंड कर सकते हैं। इसी तरीके से सर्वनाम का विलोम सर्वनाम होगा, ठीक है, विशेषण का विलोम विशेषण होगा और क्रिया का विलोम क्रिया होगा, ठीक है। ये आपको सारी चीजें पता चल गई। दो ट्रिक हम लोगों ने सीख ली, तीसरी ट्रिक सीखो। तीसरी ट्रिक में क्या है कि हम लोग उपसर्गों का प्रयोग करके vilom shabd बनाते हैं। उपसर्ग का यूज करके vilom shabd कैसे बनाते हैं उसको समझते हैं। आगे स्लाइड में चलते हैं। ये हाँ, उपसर्गों का यूज करके हम लोग vilom shabd कैसे बनाएंगे वो समझते हैं। क्या होता है कि आ उपसर्ग जोड़कर, कभी कभी आपने देखा होगा किसी शब्द का हमें विलोम बताना होता है तो उसके विलोम में केवल आ जोड़ दिया जाता है और वो उसका विलोम बन जाता है। जैसे सभ्य का अगर विलोम पूछे तो सभ्य के आगे केवल आ लगा दिया तो असभ्य हो गया, ठीक है। इसी तरीके इसका फायदा हमें कैसे मिलता है, इसका फायदा ऐसे मिलेगा कि हम लोग अपने क्वेश्चन पर आते हैं। ये मान लो यहाँ पर कोई एक वर्ड दे रखा होता सभ्य का विलोम। अब सभ्य के विलोम में जहां पर आ लगा हुआ हो उसको एक बार अलग से हम लोग चेक कर लेंगे, ठीक है। जैसे इसमें आ नहीं है, इसमें आ नहीं है, इसमें आ नहीं, अब जो आ लगा हुआ है उसको हम लोग अलग से चेक कर लिया करेंगे, हो सकता है वही उसका मतलब हो, तो थोड़ा बहुत आइडिया मिल जाएगा, हम लोग आंसर तक लगभग वहां तक पहुंच जाएंगे, ठीक है। ये सारी ट्रिक्स है। उसके बाद में देखते हैं, उसी जगह पहुंचते हैं, ठीक।
तो आ जोड़कर कैसे विलोम बनाएंगे वो हम सीख रहे थे। न्याय का अन्याय, लौकिक का अलौकिक, हिंसा का अहिंसा और सामान्य का असामान्य, इन सारे में आ का यूज किया गया है। उसके बाद में दूसरा है अप का यूज करके। कई सारे विलोम ऐसे होते हैं जिसमें आगे अप लग जाता है, जैसे यस का क्या हो गया, यस के आगे अप लगा दिया, अप यस। उत्कर्ष का अपकर्ष, ठीक है, मान का अपमान और कीर्ति का अपकीर्ति, ठीक है। कभी कभी क्वेश्चन में अप की जगह कुछ और जोड़ के कीर्ति लगा देता है तो आपको अप करना है वहां पर। इसी तरीके से अन उपसर्ग जोड़कर भी बनता है, जैसे अंगीकार का क्या होगा, अनंगीकार, उत्तरित का क्या होगा, अनुत्तरित, या अस्तित्व का अनस्तित्व, अभिज्ञ का अनभिज्ञ। इस तरीके से भी सॉल्व हो जाता है। आगे देखते हैं, निस, निस और निस उपसर्ग जोड़ के, जैसे पाप का क्या हो जाएगा, निष्पाप, ठीक है। ये वो मैट्रिक बता रहा हूं जिसमें उपसर्ग जोड़कर भी हम लोग बता देते हैं। सक्रिय का निष्क्रिय, शुल्क सशुल्क निःशुल्क, सचेष्ट निश्चेत, तेज निस्तेज। इसी तरीके से निर का यूज भी हम लोग उपसर्ग द्वारा करते हैं, जैसे अभिमान का निरभिमान, सापेक्ष का निरपेक्ष, सादर का निरादर, सामिष का निरामिष और सलज्ज का निर्लज्ज। इसी तरीके से वी उपसर्ग का यूज करके हम लोग कैसे करते हैं, सम्मुख का यूज हो जाएगा विमुख, और राग का हो जाएगा विराग, देश का हो जाएगा विदेश और योजन का हो जाएगा वियोजन। इसी तरीके से और भी दे रखे हैं, आप वीडियो को पॉज करके नोट्स बना लेंगे जो भी मैंने चीजें आपको यहाँ पर बताई हैं। अब हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 1, देखो ये वीडियो पहला है, इस वजह से सारा कॉन्सेप्ट आपको बता दिया है। दूसरे वीडियो में हम लोग लॉट्स ऑफ क्वेश्चन करेंगे, इतने क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे कि उससे बाहर क्वेश्चन जा ही नहीं सकता। बस आप लोग वीडियो को रेगुलर लाइक करिए, कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसा लगा, शांत मत बैठिए, बताना पड़ेगा आपको। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे तभी मुझे मोटिवेशन मिलेगा दूसरी वीडियो बनाने का। अब उसी क्वेश्चन पर जंगम का vilom shabd बताइए। अब इसमें मैंने जो ट्रिक बताई थी वो अप्लाई करते हैं। इसमें ट्रिक नंबर 1 लगेगी कि आपको जंगम का मतलब पता ही होना चाहिए। तो जंगम का मतलब होता है जो चल सकता है, और जो चल सकता है उसका विलोम क्या होगा, जो स्थिर होगा। तो सी ऑप्शन हो जाएगा स्थावार। उसके बाद में सृष्टि का विलोम क्या होता है, तो सृष्टि का मतलब सबको पता है, ये जो सृष्टि मतलब पूरी दुनिया होती है, तो उसका क्या हो जाएगा, प्रलय, बी ऑप्शन हो जाएगा प्रलय। ठीक है, तो ये हम लोग दो क्वेश्चन सॉल्व कर लिए, हमने पूरी थ्योरी देख ली। आगे वाली वीडियो में हम लोग बस नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्व करेंगे। पिछले सालों में आए हुए 10 से 15 सालों में जो भी vilom shabd पूछे गए हैं सारे मैं यहाँ पर डिस्कस कर दूंगा, सो that आप लोगों को प्रॉपर तरीके से आइडिया मिल सके कि एक्चुअल में आपको एग्जाम में कैसे करना है। बस आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़ जाइए, जिसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, उस पर क्लिक करके टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए। वहां पर मैं ये सारे मटेरियल की PDF provide करा दूंगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।